तो दोस्तों ये है एक spoon. अगर इसमें मैं मेरी उंगली नज़दीक रखता हूँ तो इसमें मिलता रिफ्लेक्शन सीधा यानी कि इरेक्ट है, लेकिन जैसे ही मैं उंगली दूर लेके जाता हूँ रिफ्लेक्शन उल्टा हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है, आइए जानते हैं सिर्फ दो मिनट में। Spoon की इनर सरफेस एक concave mirror की तरह बिहेव करती है, जैसे कि ये। इसको हमने एक होलो स्फेयर से कट किया है जिसकी इनर सरफेस बहुत ही रिफ्लेक्टिव है और हमने उसे कुछ इस तरह से कट किया है। इस स्फेयर के सेंटर को सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी कि सी कहते हैं और इस मिरर के सेंटर को पी यानी कि पोल कहते हैं। सी और पी से प्रिंसिपल एक्सिस पास होती है। प्रिंसिपल एक्सिस पर ही एफ यानी कि फोकस है जो सी पी का मिड पॉइंट है। अगर कोई रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है तो वो मिरर से रिफ्लेक्ट होने के बाद एफ से पास होगी और उसी का उल्टा, अगर कोई रे एफ से पास होती है तो वो रिफ्लेक्ट होने के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल ही जाएगी। इसी फिनोमिना का यूज़ करते हुए जानते हैं कि इस ऑब्जेक्ट की इमेज हमें कहाँ पे और कैसे मिलेगी। इसके टॉप मोस्ट पॉइंट से हम दो रेज निकालेंगे, एक होगी जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी और रिफ्लेक्ट होकर फोकस से गुजरेगी, और एक होगी जो फोकस से पास होगी और प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल ही रिफ्लेक्ट होगी। और ये दो रेज जहाँ पे इंटरसेक्ट करेगी वहाँ इस ऑब्जेक्ट की टिप होगी और उसके नीचे इस ऑब्जेक्ट की इमेज होगी जो रियल होगी और inverted होगी, क्योंकि ये दो पॉइंट वास्तव में इंटरसेक्ट कर रहे हैं। वहीं अगर मैं ऑब्जेक्ट को मिरर के करीब लाऊं और एफ और पी के बीच में रखूं तो उसके टॉप मोस्ट पॉइंट से निकलती रेज कुछ इस तरह से होगी। अब आप सोचोगे कि ये दोनों रेज इंटरसेक्ट तो कर नहीं रही है तो इमेज भी नहीं बनेगी, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारी आंखें उनको मिरर के पीछे वर्चुअली इंटरसेक्ट कराएगी, इससे बनती इमेज भी वर्चुअल होगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि virtual image हमेशा इरेक्ट होती है और real image हमेशा inverted होती है। सो आप समझ गए होंगे कि जब हम हमारी उंगली को फोकल लेंथ के अंदर रखते हैं तब virtual image बनती है, इसलिए हमें हमारी उंगली सीधी दिखाई देती है। लेकिन जब हम एफ के पीछे हमारी उंगली को रखते हैं तब वो उल्टी हो जाती है, क्योंकि वो एक real image है। सो दोस्तों मैं ऐसे ही एजुकेशनल बट एंटरटेनिंग वीडियो आपके लिए लाने वाला हूँ, तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।